वीकेंड का वार से पहले आखिरकार सुम्बुल इतनी क्यों डरी हुई है? किस बात का उसे डर लग रहा है? और क्या वो प्रियंका के साथ शेयर करती हुई नजर आई? मैं हीना कुमावत फिर विंडो पे आपको बताऊंगी. तो कहीं न कहीं सुम्बुल जो है एक चीज को लेकर बहुत जादा परिशान है और इस बात को लेकर वो कर रात को शालीन से भी बात करती हुई नजर आई? और आज वीकेंड का बार है इसको लेकर वो प्रियंका की पास भी गई और रात को बोलने लगई कि मुझे डल लग रहा है कि मुझे सल्मान सर से डांट पढ़ने वाली है जिस पर प्रियंका ने कहा कि क्यो तुझ ऐसा लग रहा है? किस बात के लिए डाटेंगे? क्या किया है तुने ऐसा? जिस पर सुंबुर कहती है कि देख मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने जो अब्दू को नॉमिनेट किया है और तुझे बचाया है इस बात को लेकर सल्मान सर मुझे जरूर डाटेंगे क्योंकि अब्दू को हर कोई पसंद करता है और ऐसे में सल्मान सर मुझे जरूर कहेंगे कि तुमें क्यों लगता है कि अब्दू का कॉंट्रिबूशन नहीं है वीक कॉंटेस्टेंट है तो उसे क्यों किया? इस में प्रियंका ने कहा कि तुझे फालतू का डर लग रहा है ऐसा कुछ भी नहीं है और ये सबकी अपनी गेम स्ट्राटेजी होती है सल्मान सर इतना कुछ भी नहीं बोलेंगे जितना तो सोच रही है पर सुम्बुल ये कहती ही नजर आई कि मुझे ये सोच कर तो नीन भी नहीं आ रही तो एक बात तो तैह है कि अब्दु को नॉमिनेट करने के बाद जहां सुम्बुल जाकर सौरी भी बोलती ही नजर आई थी वहीं मैं आपको बता दू कि खुद जो है शालीन से भी वह कह रही थी कि मैंने अब्दु को इसलिए किया क्योंकि मुझे फिल वाकिय में प्रियंका स्ट्रॉंग लगती है उसका गेम में योगदान है तो वह बार बार जो है कल से खुद को ही एक्स्प्लेइन कर रही है और दूसरों को भी एक्स्प्लानेशन दे रही है इस बात को लेकर कि उसने अब्दु को जो है नॉमिनेट क्यों किया है लेकिन अब वीकेंड का वार से पहले उससे लग रहा है कि सलमान खान जो है इस बात को लेकर उसको फटकार ना लगा है